दोस्तों, ये जो gaillardia का पौधा है, ये देखिए आप सामने देख रहे हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है gaillardia के पौधे में। और जो इस समय है, इसमें जो फ्लावरिंग होती है, इस समय इसका सीज़न होता है और अच्छी फ्लावरिंग होती है। अगर आप नर्सरी से gaillardia का पौधा ला रहे हैं तो उसे किस प्रकार से और कैसी मिट्टी में लगाना है और किस प्रकार से उसकी देखभाल करे, करेंगे, जिससे कि आप आने वाले समय में उसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो मैं वीडियोस में उसको आगे बताता हूँ। उससे पहले जो चैनल में नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन का आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँच सके। दोस्तों ने, nature in third floor garden में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जो मैं gaillardia के पौधे के बारे में बता रहा हूँ, ये अगर आप बीज से थ्रू ग्रो कर रहे हैं तो इस समय तो इसका अभी सीज़न है नहीं, बीज से अभी ग्रो नहीं हो पाएगा ये, और ग्रो होगा भी तो इसकी फ्लावरिंग नहीं ले पाएंगे आप। तो आप इसको बीज से ग्रो करते हैं तो इसका टाइम है मई और जून के बीच में। मई और जून के बीच में अगर इसको ग्रो करेंगे तो ये बरसात में अच्छी फ्लावरिंग दे देगा आपको। तो इसको देखिए, मैंने जो पौधा है ये तीन चार पौधे लगा रखे ये इसके जो सीड स्पॉट्स के लिए मैंने ये देखिए, ये जो यहाँ से बीज बन जाते हैं इसमें, ये रख रखिए। अगले साल जो इसमें जो बीज मैं लगाऊंगा ग्रो करने के लिए, वो इस सीड पॉट से लूँगा जब ये सूख जाएगा। और एक मेरे पास तीन दो वैरायटी हैं इसकी। एक देखिए जैसे ये है हाइब्रिड वैरायटी है, ये देखिए ये मैंने इतने छोटे पॉट में लगा रखा, हैंगिंग बास्केट में लगा रखा। ये ये है हाइब्रिड वैरायटी। इसके पत्ते देखिए बहुत छोटे होते हैं, जबकि इसके पत्ते जो है ये अलग टाइप के हैं, देखिए थोड़ा सा, और इस इसके पत्ते थोड़े से अलग हैं। तो हाइब्रिड वैरायटी तो आप छोटे पॉट में लगा सकते हैं, लेकिन जो देसी वैरायटी है gaillardia की, ये देखिए देसी वैरायटी आप जो बड़े पॉट में लगाएंगे या अपने जो गार्डन बना रखा, आपके पास जगह है अगर बाहर तो गार्डन बना रखा तो वहाँ भी लगा सकते हैं। इसके जो फूल होते हैं ये हाइब्रिड वैरायटी के, इसके छोटे होते हैं और इसके थोड़े से जो ये देसी वैरायटी है इसके थोड़े से बड़े होते हैं देखिए साइज़ में। तो ये तो होगी gaillardia जो है कितनी वैरायटी में है, और इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसी मिट्टी में लगाना है। इसके लिए चाहिए बहुत पोरस मिट्टी, जिसमें कि जो पानी रुके ना, पानी जिसमें से नीचे ड्रेनेज होल से निकल जाए, ऐसी मिट्टी चाहिए। क्योंकि अगर मिट्टी इसमें अगर जम जाएगी, अगर आपकी हार्ड मिट्टी है, जैसे हम नर्सरी से बीज लाते हैं या कोई नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं तो मिट्टी होती है वो बहुत हार्ड होती है। आप उसको अगर नर्सरी से लाकर लगा रहे हैं तो थोड़ा सा पोरस मिट्टी बनाइए, उसमें कोकोपीट मिला सकते हैं आप, आप मार्केट से लाकर। अगर कोकोपीट नहीं है तो आप घर में गोबर की खाद थोड़ा सा ज़्यादा मिला लीजिए और मिट्टी उस प्रकार से तैयार कीजिए। ये देखिए मैं जो मैंने मिट्टी तैयार कर रखी थी, इसकी कितनी खाद, इसमें गोबर की खाद ही ज़्यादा है, फिफ्टी परसेंट गोबर खाद है, फिफ्टी परसेंट जो है इसमें जो गार्डन सॉइल है वो है। तो इसमें जो जड़ें देखिए कितनी अच्छी फैल रही है ऊपर को, इसको ग्रोथ ऊपर को बढ़ रही है जड़ों की। और जो ये देसी वैरायटी है, इसमें जो पौधा है इसमें एक्स्ट्रा निकल जाते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने ये जो ये पौधा है ये बहुत पुराना है मेरा, दो तीन साल पुराना है। इसमें देखिए अलग-अलग जो पौधे हैं अलग निकल जा रहे हैं। इसको आप बाद में अपने पौधे जो हैं अलग-अलग शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से इसको अलग निकाल सकते हैं, यहाँ से इसको अलग। ये क्योंकि ये जो देसी वैरायटी है ये गार्डन के लिए होती है। अगर गार्डन आपके पास ज़मीन है, ज़मीन में लगा हो तो और अच्छा होता है। ये मैंने पॉट में लगा रखा, फिर भी देखिए इतनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो इस प्रकार आप जो gaillardia का पौधा है अगर नर्सरी से लाओगे तो उसको अगर अपने हाइब्रिड वैरायटी ला रहे हो तब तो छोटे पॉट में लगा सकते हो। अगर देसी वैरायटी है तो उसको आप अपने गार्डन में लगाइए, उससे फूल भी बहुत अच्छी मात्रा में आते हैं और फूल भी देखिए काफ़ी सुंदर होते हैं। इसमें थोड़े से रेड कलर के, थोड़े से येलो कलर के, और इसमें दो तीन कलर और आते हैं। मैं कोशिश करूँगा अगर कहीं से मिलेंगे तो मैं आपको उसका भी वीडियो दिखाऊंगा कि किस प्रकार से उसके gaillardia के पौधे कैसे लगाते हैं। तो और अभी तो मेरे पास यही है फ़िलहाल, लेकिन इससे भी जो है अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ये जो फूल है ये हनी बी को बहुत अट्रैक्ट करता है। इसमें जो है मधुमक्खियाँ बहुत आती हैं, जिससे कि आपका जो अगर गार्डन में कोई सब्जी वगैरह लगा रखी तो उसके लिए पॉलिनेशन के लिए बहुत बढ़िया पौधा है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, और अगर आ, आपको अच्छा लगा है तो आगे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।